इट्स टाइम फूर मिस्टर ओलंपिया प्रेडिक्शन आई गेस ये सही टाइम है ओलंपिया की प्रेडिक्शन करने का क्योंकि लगबग सभी प्रोशों खतम हो चुके है और अरनौल क्लासिक लास्ट वे था ओलंपिया को कौलिफाय करने का ये भी खतम हो चुका है यानि प फिल हीत बट वो कंपिट नहीं करें जेम्स हॉलिंग शेड, हंटर लबराडा, पैटरिक मोर, हसन मुस्तफा, एंडरिया प्रेस्टी, जस्टिन रोडरेग्यूज, मौमज शबान, लादिस लाओ, इयन वैलियर, निकोलस लॉकर, यानि निक वॉकर और रोली विंकलर, यानि शुपन को अमेरिका में इंटरी मिल जाए, हम ऐसा प्रेयर करते थे, बट इस बार ऐसा लग रहा है, कि विल्यम बोनैक और बाकी कैमल कुर के मेंबर, जैसे की रोली विंकलर, नाथन डियाशा, ब्रेंडन करी, इनके लिए करनी पड़ेगी, आपको पता है, विल्यम को अर इस बार कॉम्पेटिशन बहुत टफ हो चुका है, और निक वॉकर, जैसे अथलीट लगातर कंपिट करते आ रहे हैं, सो आइथिंग उनके पास मोमेंटम है, बट हंटर ने बहुत मयूनों से कंपिट नहीं करा, सो इसलिए मुझे ऐसा लगता है, कि बाकी बॉडि बिल्ड इंडी प्रो वाली कंडिशनिंग लाने पड़ेगी, उनके पास अरनौल क्लासिक वाला मोमेंटम है, उसका वो फाइदा उठा कर ओलंपिया में कमाल कर सकते हैं, लेट्स होग, एट्थ प्लेस पर रह सकते है रोली विंकलर, अगर वो कंपिट करते हैं, तो रोली ने ना होगा कि वो कमपिट करेंगे या नहीं, मुझी थुड़ा मुश्की लग रहा है, तो देखते हैं कि ये सिर्फ आफवा है या सच, साथ भी प्लेस ले जा सकते हैं सभी के फेवरेट इयान वैलियर, इयान के पास शायद कोई बंगाली बाबा की जड़ी बुटी है, जि इसलिए उनके पास confidence बहुत अच्छा है, इसलिए 7th प्लेस यान वैलियर, 6th प्लेस पर रखोंगा नाथन डियाशा को, नाथन डियाशा क्या मलक्रू के साथ जाने के बाद कुछ अलगी लेवल पर पहुच गये है, वो muscular freaky तो हुए ही है, बट conditioning अच्छी कहरी कर रहे है, ह क्योंकि हमने उन्हें अब्दुला के साथ ट्रेंट करने के बाद नहीं देखा, क्या अब्दुला उन्हें सूट हुए या नहीं, ये देखना बाकी है, अगर अब्दुला अपने reputation के साथ से चलते है, तो विल्यम को और बड़िया प्लेस मिल सकती है, तो देखते है, विल उतनी मैचोर नहीं है, जो टॉप 3 से टकर ले सके, तो निक वाकर को 4th प्लेस देना चाहूंगा, और ओलंपिया डेबियू में 4th प्लेस छोटी बात नहीं होती, तिसरी प्लेस में दूँगा ब्रैंडन करी को, ब्रैंडन करी आइधिंक 2nd प्लेस से 3rd प्लेस पर जा सकते ह इसका कारण मुझे लगता है, जे कूर ने जो स्टेटमेंट दिया था, कि इस बार ओलंपिया मास के दम पर जज़ोगा, उसके बाद मुझे लगता है, ब्रैंडन की कंडिशनिंग पर जोर देने की जो स्ट्रेटरजी थी, वो फेल हो सकती है, क्योंकि हमने पिछले साल दे वो आइन टाइम पर आते है, और ट्रैवलिंग स्ट्रेस की वज़े से उनकी कंडिशनिंग बिगड़ जाती है, वो उतने अच्छी तरह से बॉड़ी को फिल नहीं कर पाते, बट इस बार केस अलग है, हमने उन्हें अच्छे शेप में और साइज में देखा है, आगर वो मैं तो रैमी को देखने के लिए बहुत एक्सेटेड़ हूँ, ये थी मेरी प्रेडिक्शन्स, आपके प्रेडिक्शन्स और आपके ओपिनियन्स ज़रूर कमेंट करना, तो ये ही ताज का वीडियो, अगर आपको वीडियो आच्छा लगा हो, तो लाइक शेर करना, और ऐस अच्छा अच्छी वीडियों के लिए सबस्क्राइब भी करना, अगर आपके पास बॉडि बिलिंग फिल्ड से लेलेटेड कोई न्यूज है, तो हमें इंस्टाग्राम पर शेर करना, इंस्टाग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, थैंक यू